Hello friends, welcome to our channel Indian comics universe. तो आज की कॉमिक्स है SUPER COMMANDO DHRUV के एक शानदार comics CHAMPION KILLER। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। राजनगर आज दुल्हन की तरह सजा हुआ है, क्योंकि राजनगर में आज से एक ऐसी स्पोर्ट मीट शुरू हो रही है जिसमें देश विदेश के अपने अपने खेलों के कई वर्तमान विश्व चैंपियन हिस्सा ले रहे हैं। और इस इंटरनेशनल स्पोर्ट मीट का शुभारंभ हो रहा है एक ऐसी ग्रैंड मोटरसाइकिल रेस से जिसके रेसिंग ट्रैक को संसार का सबसे खतरनाक रेसिंग ट्रैक बनाया गया है। दर्शकों का शौक बहरा कर देने वाला है, क्योंकि इस रेस में वर्तमान चैंपियन गैरी गैलीलो के साथ साथ एक और जबरदस्त युवक हिस्सा ले रहा है। दर्शक एक साथ चिल्ला रहे हैं SUPER COMMANDO DHRUV 1 2 3। गोली के धमाके के साथ शुरू हो गई ग्रैंड रेस, जिसमें विजेता के हिस्सों के में आने थे 50 लाख रुपए और जिसकी समाप्ति रेखा पर उस चैंपियन का इंतजार कर रहा था उसकी मौत का ऐलान CHAMPION KILLER। अब आगे के आंखों देखे विवरण के लिए श्याम कुमार। धन्यवाद डिमेलो, रेस शुरू हो चुकी है। अभी भी कहना बहुत मुश्किल है कि जीत किसकी होगी। पहले सभी का यही ख्याल था कि ये रेस वर्तमान चैंपियन गैलीली ही जीतेगा, लेकिन अब dhurva के इस रेस में भाग लेने की स्थिति बदल गई है। अब इस जीत के 50 लाख किसके बैंक खाते में जमा होंगे ये समय ही बताएगा। गैलीलो एक अच्छा रेसर मालूम होता है, इसके पास अनुभव भी भरपूर है। इसके यह रेस जीतना आसान नहीं होगा। उफ, नताशा ने ये कहाँ फंसा दिया मुझे। गलती मेरी ही है, उसको इंडियन टाइम्स के संपादक मोहन राव से मिलाने वाला भी तो मैं ही था। एक्सीलेंट नताशा, तुम्हारी अग्निमुख वाली रिपोर्ट ने तो तहलका मचा दिया। तुम तो पैदाइशी जर्नलिस्ट हो यार। dhurva, तुम्हारी खोज तो एकदम हीरा है, कोहिनूर हीरा। यानी आप इनको काम पसंद आया? पसंद आया? अरे इनके जैसी फोटोग्राफर रिपोर्टर के लिए तो मेरे इतने सारे कॉन्ट्रैक्ट हैं कि बस पूछो ही नहीं। नताशा, आज से तुम राजनगर में होने वाली अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट मीट को हमारे इंडियन टाइम्स की तरफ से कवर करोगी। ये मीट परसों से शुरू हो रही है। ओके मिस्टर राव, पर मुझे क्या मालूम था कि मैं अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहा हूँ। अब जोसेफ की तबीयत कैसी है डॉक्टर पुरी? बुखार तेज हो गया है नताशा, फ्लू का केस है। जोसेफ को ठीक होने में कम से कम 3 दिन लगेंगे। 3 दिन? लेकिन मोटरसाइकिल रेस तो कल से ही होने वाली है और आप जानते हैं कि जोसेफ इस रेस में भारत का एकमात्र रेसर है। मुझे मालूम है नताशा, लेकिन जोसेफ को इस रेस में भाग लेना पाना असंभव है। अब इस रेस में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे पता है एक ऐसा मोटरसाइकिल सवार है जो अगर इस रेस में भाग लेने को तैयार हो गया तो गैलीलो का भी बाजा बजा देगा। अच्छा, कौन है वह सुपरमैन?
और फिर नताशा ने मुझ पर चारों तरफ़ से इतना दबाव बनाया कि अपने देश की इज़्ज़त बचाने के लिए मुझे ना चाहते हुए इस रेस में भाग लेना पड़ा। लेकिन अब जब मैं इस रेस में हिस्सा ले ही चुका हूँ तो जीतने की कोशिश तो उफ, रेस का ट्रैक तो बहुत खतरनाक बनाया गया है। रेस का ट्रैक सचमुच इतना खतरनाक बनाया गया था कि तीन चौथाई ट्रैक पार करते करते रेस से सिर्फ़ दो ही मोटरसाइकिल बची थी, वर्ल्ड चैंपियन गैलीलो और SUPER COMMANDO DHRUV की। अब दोनों मोटरसाइकिलें रेस के उस हिस्से में आ गई थी जो सबसे खतरनाक भी था और दर्शकों और कैमरों की नज़र से ओझल भी। रेसिंग ट्रैक के इस भाग में एक हल्की सी भी चूक का मतलब था रेस से बाहर हो जाना और इस रेस से विजेता लगभग तय हो चुका था क्योंकि समाप्ति रेखा पर अब कुछ ही दूर थी। पर वह क्षण आने ही वाला था जिसका dhurva को भी बेसब्री से इंतज़ार था और किसी और को भी। कोई आ रहा है, हेलमेट के अंदर से चेहरा साफ़ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन ये ज़रूर गैलीलो ही होगा। गैलीलो के रहते ये खतरनाक रेस कोई और जीत ही नहीं सकता। इससे पहले कि dhurva समाप्ति रेखा तक पहुँच पाता, एक आकृति उसके और समाप्ति रेखा के बीच आ खड़ी हुई। रेस जीतने के लिए बधाई हो चैंपियन गैलीलो। इस जीत का इनाम हम तुम पर अपने हाथ से देना चाहते हैं, मौत का इनाम। अगले ही पल ज़मीन एक धमाके के साथ फट पड़ी, लेकिन dhurva को आने वाले खतरे का आवाज एक क्षण पहले ही हो चुका था। बारूदी सुरंग और इसकी मोटरसाइकिल खतरा आने से पहले ही खतरे को भाप चुकी थी। यानी ये आदमी गैलीलो को जान से मारना चाहता था और इसकी तैयारी इसने बहुत पहले से कर रखी थी। धमाका दूर दूर तक सुनाई पड़ा। ये धमाका कैसा है? पहाड़ियों की वजह से कुछ दिखाई नहीं पड़ता। जरूर कोई खतरनाक हादसा हुआ है। आप मेरे साथ आइए डॉक्टर पुरी, अगर कोई घायल हुआ होगा तो आपकी जरूरत पड़ेगी। नताशा का डर सही था, किसी को जल्द ही डॉक्टर की जरूरत पड़ने वाली थी। आचार्य हैं, तू धमाके से बच कैसे गया गैलीलो? ये मुझे गैलीलो समझ रहा है, लेकिन गैलीलो को ये जान से क्यों मारना? आह, तू जानता है कि तू चैंपियन बनने लायक नहीं है, तू धोखे से चैंपियन बना है। अब घबरा मत, मैं तुझे जान से नहीं मारूँगा। मैं तुझे एक ऐसा अपाहिज बना दूँगा जिसकी बाकी जिंदगी सब बिस्तर पर कटेगी। ये क्या बक रहा है, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। इतनी जोरदार लात पर पड़ी है कि तारे के नजर आ गए। अब तो कोई तो सिर्फ इतना ही समझ में आया है कि इस मोटरसाइकिल बहुत तेज चलती है। रुको, मेरी बात सुनो, मैं गैलीलो नहीं। हा हा हा, अब तुम अपने नाम को भी धोखा देना चाहते हो। लगता है कि अपाहिज होने की बात सुनकर तुम घबरा गए हो, लेकिन चिंता मत करो गैलीलो, तुम अस्पताल में अकेले नहीं रहोगे। मैं तुम्हारे साथ देने के लिए जेरी, डेजलर, सारा दोनों को भी जल्दी ही वहां भेज दूँगा। बस एक सेकंड और ऐसे ही शांत खड़े रहो।
फिर तुम्हारी मुसीबत घड़ियाँ खत्म हो जाएँगी। ये तो बहुत तेज गति से मेरी ओर आ रहा है और आसपास बचने की कोई जगह भी नहीं है, इसलिए अब धरती मैया की शरण लेनी पड़ेगी। dhurva के पास सिर्फ़ एक सेकंड के सौ सौवें हिस्से का समय था, लेकिन dhurva के लिए इतना समय बहुत था। अब तक CHAMPION KILLER की मोटरसाइकिल उस तक पहुँच जाती है। dhurva का शरीर बारूदी सुरंग के धमाके के बने गड्ढे में पहुँच चुका होता है। मोटरसाइकिल उसके शरीर के सिर्फ़ एक इंच ऊपर से उड़ती हुई निकल जाती है। अब जब तक ये रुककर वापस मुड़ेगा, तब तक मैं अपनी पोजीशन, अरे, CHAMPION KILLER की मोटरसाइकिल इतनी देर में वापस घूमकर फिर से dhurva की तरफ़ बढ़ रही थी। ये आदमी तो ज़बरदस्त फुर्तीला लगता है, इससे ज़्यादा देर तक लड़ाई कर पाना असंभव है। CHAMPION KILLER को एक सेकंड बाद ही अपने सवाल का जवाब मिल गया। खतरा भापने के, के बाद भी तेज गति के कारण CHAMPION KILLER को झुकने का मौका नहीं मिला, इसलिए अब ये लड़ाई जल्दी ही जल्दी खत्म करनी होगी। इस बार इसकी मोटरसाइकिल की तेज गति ही इसकी हार का कारण बनेगी। ये क्या करना चाहता है? CHAMPION KILLER को एक सेकंड बाद ही अपने सवाल का जवाब मिल गया। खतरा भापने के बाद तेज गति के कारण CHAMPION KILLER को झुकने का तक का मौका नहीं मिला। मोटरसाइकिल CHAMPION KILLER के नीचे से सरसराती हुई निकल गई। अब dhurva और CHAMPION KILLER दोनों ही बगैर किसी सवारी के थे। अब मुकाबला बराबरी का था। यह शायद नहीं था, क्योंकि CHAMPION KILLER पूरी तैयारी के साथ आया था और dhurva को ऐसे किसी खतरे की आशंका नहीं थी। ओह, स्पाइक शूज! एक जबरदस्त वार के साथ dhurva का हेलमेट हवा में उड़ गया और dhurva का चेहरा सामने आ गया। यह तो गैलीलियो नहीं, ओह उफ। अपने सामने गैलीलियो के बजाय dhurva को देखकर CHAMPION KILLER पल भर के लिए रुक गया और dhurva ने इस मौके को नहीं गंवाया। लेकिन CHAMPION KILLER आम आदमी नहीं था और उसने संभलने में ज्यादा वक्त नहीं लिया। ये चाहे गैलीलियो ना हो, लेकिन अब इसको जिंदा वापस जाने देना खतरनाक होगा, क्योंकि मैं मूर्खता में इसको अपनी काफी प्लान बता चुका हूं। और वहां से थोड़ी दूर, ओह संभल कर चलो, चलाओ नताशा, हम लोग किसी रेस में भाग नहीं ले रहे। ये किसी की जिंदगी और मौत का सवाल हो सकता है डॉक्टर, लेकिन अभी तो मुझे अपनी जान की खैर लग रही है। लेकिन इस वक्त अगर खतरे में किसी की जान थी तो वह dhurva की जान थी। नुकीले किलों से जड़ा रेसिंग शूज उसके चेहरे को छेदने के लिए तेजी से बढ़ रहा था और उसको अपने शरीर के किसी भी अंग से रोकने का मतलब था खून की कई तेज धारें। आओ, हा हा हा, तुझसे लड़ने में मेरी अच्छी प्रैक्टिस हो गई छोकरे, लेकिन अब मेरे पास ज्यादा समय नहीं है।
लेकिन इसलिए मुझे अब तुम्हारा खेल जल्द ही खत्म करना होगा। CHAMPION KILLER का dhurva के शरीर पर छेदने के लिए तेज़ी से गिरने लगा। लेकिन dhurva के शरीर तक पहुँचने से पहले ही आओ, नताशा डॉक्टर के साथ घटना स्थल पर पहुँच गई थी। घबराओ मत ग्रुप, अब इससे हम निपट लेंगे। अब यहाँ रुकना ठीक नहीं है, इनके पीछे और लोग भी आ रहे होंगे। इस छोकरे का आखिरी वक्त अभी नहीं आया है। ओह, वह भाग रहा है। भागकर जाएगा कहाँ? हम, हमने पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है। पुलिस के यहाँ तक पहुँचते पहुँचते ये गायब हो चुका होगा। मुझे इसके पीछे जाना ही होगा। लेकिन dhurva, तुम्हारे हाथ से खून काफी बह। नताशा की बाकी बात मोटरसाइकिल की गड़गड़ाहट में डूब गई। dhurva की मोटरसाइकिल CHAMPION KILLER का रास्ता रोकने के लिए आगे बढ़ चुकी थी। इस शॉर्टकट से मैं CHAMPION KILLER की मोटरसाइकिल के आगे पहुँच जाऊँगा। रुक जाओ मिस्टर CHAMPION KILLER और आत्मसमर्पण कर दो। CHAMPION KILLER किसी चैंपियन से हार नहीं मानता चैंपियन, क्योंकि उसको हराने वाला अभी पैदा नहीं हुआ। CHAMPION KILLER ने एक बटन दबाया और एसिड की एक मोटी धार ने dhurva की मोटरसाइकिल के पहिए के धुरे मोम की तरह गला डाले और dhurva को CHAMPION KILLER का पीछा करने लायक नहीं छोड़ा। आना तो मैं तुझे छोड़ देता चैंपियन, लेकिन याद रखना, अगर तेरी जुबान खुली तो उसको हमेशा के लिए बंद करने में वापस जरूर आऊँगा। यह कौन था dhurva? पता नहीं, मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि इसने मुझ पर गैलीलियो के धोखे में हमला किया था। पर गैलीलियो से तो इसकी क्या दुश्मनी हो सकती है, ये तो पता करना पड़ेगा। मुझे दूसरी बात यह परेशान कर रही है कि इसने गैलीलियो के साथ साथ तीन और विश्व चैंपियन का नाम लिया था और ये तीनों इस अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट मीट में भाग ले रहे हैं। ये CHAMPION KILLER उन पर भी जरूर हमला करने की कोशिश करेगा। इसको अगर अभी ना रोका गया तो अनर्थ हो जाएगा। हमको गैलीलियो से बात करनी ही पड़ेगी। लेकिन गैलीलियो dhurva की कोई मदद ना कर सका। मैं खुद आश्चर्यचकित हूं, मेरे जानते हुए मेरा ऐसा कोई दुश्मन नहीं है। अगर आपको नहीं पता तो शायद जेरी, डेजलर या सारा दोनों का पता होगा। उनका इस घटना से क्या संबंध? कुछ नहीं। नताशा ने सोचा कि शायद आपके साथी खिलाड़ी को जानते होंगे। और फिर तुमने मुझे ये बताने से क्यों रोका dhurva कि उस CHAMPION KILLER ने जेरी, डेजलर और सारा दोनों को भी खत्म करने की धमकी दी है? वे सब खिलाड़ी हैं नताशा, ऐसी बातों से उनके प्रदर्शन पर बुरा असर पड़ेगा और फिर इस वक्त उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी हम पर है। फिर हम CHAMPION KILLER को पकड़ेंगे कैसे? कल नाना राव स्विमिंग पूल में तैराकी प्रतियोगिता शुरू हो रही है। जेरी भी उसमें भाग लेने वाला है। मुझे पूरा यकीन है कि CHAMPION KILLER कल उस पर हमला ज़रूर करेगा, तब हम उसको पकड़ सकते हैं। इसलिए कल नाना राव इंडोर स्विमिंग पूल में भी मैं मौजूद रहूँगा। सौ मीटर बटरफ्लाई और इस स्विमिंग कंपटीशन में भाग ले रहे हैं वर्तमान world champion Jeremy Jerry लैंडनम में से एक हैंगरी के। रिलैक्स dhurva, तुम्हारा CHAMPION KILLER यहाँ तक कभी नहीं पहुँच सकता। इस स्टेडियम के अंदर और बाहर स्पेशल पुलिस के 500 जवान अत्याधुनिक हथियार लिए तैनात हैं। स्विमिंग पूल और दर्शकों के बीच में बुलेट प्रूफ शीशे की मोटी और ऊँची दीवार है। और इस सुरक्षित भाग के अंदर सिर्फ़ तैराकों, दो डॉक्टरों और हमारे जैसे तुम्हारे जैसे चंद सुरक्षाकर्मी के अलावा और किसी को आने की इजाज़त नहीं है। इतना इंतज़ाम देखकर तो शायद यमराज भी अपना इरादा बदल दे। इसलिए चिंता छोड़ो और आराम से यह रेस देखो। लेकिन होनी हर सुरक्षा व्यवस्था में वह दरार ढूंढ ही लेती है, जिससे अनहोनी अंदर आ सके। यही है वह CHAMPION KILLER. ओह, इसने इस पाइप होल को तो ध्यान ही नहीं दिया, जिससे स्विमिंग पूल में पानी भरा और खाली किया जाता है। बिजली की इसी गति से CHAMPION KILLER जेरी की तरफ़ बढ़ा। अगले ही पल जेरी ने अपनी गर्दन को एक मज़बूत शिकंजे में पाया। पहले से ही सांस रोके जेरी का दम तुरंत घुटने लगा। उसकी आँखों के डले बाहर उबलने लगे। मैं जानता था कि ऐसा हमला होकर रहेगा, लेकिन इस बार CHAMPION KILLER मेरे हाथों से बचकर भाग नहीं पाएगा। छपाक! तेज़ी से तैरता हुआ dhurva लगभग तुरंत ही जेरी तक पहुँच गया। उसका पहला वार CHAMPION KILLER के सिर पर पड़ा और दूसरा उसके हाथ पर। इस पर तो कुछ असर ही नहीं हो रहा। जेरी की गर्दन पर इसकी पकड़ और ज़्यादा कसती जा रही है। अब मेरा पहला काम उसके हाथ की जेरी की गर्दन से हटवाना है। dhurva ने CHAMPION KILLER की कोनी के नीचे के एक नस को धीरे से दबाया और CHAMPION KILLER को ऐसा लगा मानो उसे बिजली का झटका लगा हो। CHAMPION KILLER का हाथ जेरी की गर्दन पर से हट गया, लेकिन अब तक इस अप्रत्याशित घटना से चकित दूसरे तैराक संभल चुके थे। ओह, अब ये सारे तैराक एक साथ मेरी तरफ़ बढ़ रहे हैं, पर चिंता की कोई बात नहीं, ऐसी परिस्थिति के लिए मैं पहले से ही तैयार होकर आया हूँ। अगर ये सब जेरी के साथ साथ ही मरना चाहते हैं तो ऐसा ही सही। शीशे की एक कैप्सूल फटा और उसमें से एक लाल द्रव निकलकर तेज़ी से पानी में फैलने और घुलने लगा।
dhurva यह समझने के लिए दिमाग नहीं लगाना पड़ा कि यह लाल द्रव क्या है, क्योंकि उसको असर तुरंत सामने आ गया। एक हल्की सी चीख के साथ जेरी का पूरा जिस्म अकड़ गया। इसकी नब्ज चल रही है, पर यह शरीर का और कोई अंग नहीं हिला पा रहा। मतलब साफ़ है कि यह द्रव कोई ऐसा केमिकल है जिसके शरीर में आने से शरीर को लकवा मार जाता है। इस केमिकल से बाकी तैराकों को बचाना होगा। और इसका एक ही तरीका है कि इस पानी को स्विमिंग पूल से बाहर निकाल दिया जाए। अब तक कुछ और तैराकों को हाल जेरी जैसा हो चुका था। सीवर पाइप का ढक्कन खुलते ही केमिकल मिला, पानी तेज़ी से उनकी, उसकी तरफ़ बढ़ने लगा। dhurva तेज़ी से स्विमिंग पूल के दूसरे छोर की तरफ़ तैरने लगा। अब तक सांस रोकने के बावजूद उसको अपने शरीर में हल्की सी अकड़न महसूस हो रही थी। स्विमिंग पूल के बाहर खड़े सुरक्षाकर्मी असहाय से खड़े देख रहे थे। वे ना तो तैराकों के घायल होने से, होने के डर से गोलियाँ चला सकते थे और ना ही केमिकल मिले पानी में उतरकर तैराकों को बाहर निकाल सकते थे। यह भी साफ़ था कि CHAMPION KILLER को भागने से नहीं रोक सकते थे। ओह, ये सीवर पाइप के रास्ते से भाग रहा है और मैं इसका पीछा भी नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसा करने से मैं भी इस खतरनाक केमिकल की चपेट में आ जाऊँगा। स्विमिंग पूल का पानी निकलने में ज़्यादा देर नहीं लगी, लेकिन जब यहाँ पर दर्शकों का उत्साहित करने वाला शो होना चाहिए था, वहाँ पर तैराकों की हल्की हल्की कराहें गूंज रही थी। सारी सतर्कता के बावजूद CHAMPION KILLER ने dhurva को एक बार फिर गहरी मात दे दी। और फिर बाद में, चेरी की तबीयत कैसी है डॉक्टर? अब वह खतरे से बाहर है dhurva, लेकिन उसको पूरे बाएँ अंग में लकवा मार गया है। अब वह कभी तैर नहीं पाएगा और बाकी तैराक वे सब बिल्कुल ठीक हैं। उनको पहुँचते पहुँचते यह केमिकल इतना पतला हो चुका था कि उसका असर काफ़ी खत्म हो गया था। कमांडो हेडक्वार्टर की तरफ़ लौटते समय परेशान dhurva के दिमाग में कई सवाल घूम रहे थे, पर उसको किसी भी सवाल का जवाब नहीं मिल रहा था। डैम it, CHAMPION KILLER मेरे सामने से ही दो वारदातें कर गया और मैं उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया। अब तक मुझे यह भी पता नहीं चल पाया कि वह आखिर है कौन और ये सब दुस्साहिक वारदातें वह क्यों कर रहा है। इसका जवाब तुमको मैं देती हूँ dhurva. नताशा, तुम क्या जानती हो? मैंने अपना आर्टिकल लिखने के लिए इस केस पर थोड़ी छानबीन छानबीन करी है। तुमको याद होगा, जब CHAMPION KILLER ने तुम पर गैलीलियो के धोखे में हमला किया था तो उसने तीन और खिलाड़ियों के नाम लिए थे, चेरी, सारादोना और डेजलर के। हाँ, मुझे याद है। मैंने इन चारों खिलाड़ियों के बारे में कुछ पुरानी जानकारी इकट्ठी की है।
और उनसे कुछ चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। जर्मनी के बॉन शहर के पास एक बहुत बड़ा स्पोर्ट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, जो विश्व स्तर के खिलाड़ियों को पैदा करने के लिए मशहूर है। ये सभी खिलाड़ी इसी इंस्टीट्यूट से ट्रेनिंग पाए हुए हैं। ये चारों आपस में गहरे दोस्त रहे हैं और आज से दो साल पहले ये चारों मामूली स्तर के खिलाड़ी थे। इनके अपने अपने क्षेत्र में विश्व चैंपियन बनने से सभी को बहुत हैरानी है, यानी इनकी तरक्की सामान्य नहीं है। पर इससे भी हमको यह पता नहीं चलता कि CHAMPION KILLER है कौन। आगे तो सुनो, इन चारों को आज से कुछ महीने पहले तक एक ही मैनेजर था। इनकी बेशुमार कमाई में से उसको भी हिस्सा मिलता था। कुछ महीने पहले इन, इनका उससे झगड़ा हो गया। इन लोगों ने उसको पैसा देना बंद कर दिया और उसके बाद वह मैनेजर, जिसका नाम कारा था, लापता हो गया। आज तक उसका किसी को कोई पता नहीं। तुम्हारा मतलब कि कारा ही CHAMPION KILLER है? ठीक समझे। इसलिए CHAMPION KILLER इनको उसके साथ किए गए धोखे की सजा देना चाहता है। कल सारा दोनों एक प्रदर्शनी फुटबॉल मैच में खेलने वाला है। CHAMPION KILLER कल उस पर ज़रूर हमला करेगा। तुम ठीक कह रही हो। धोखे वाली बात तो CHAMPION KILLER ने मुझसे भी कही थी। मेरे ख्याल से हमको अब सारा दोनों से साफ़ साफ़ बात करनी ही पड़ेगी। सारा दोनों पर सारी जानकारी ने बम का काम किया। तुम्हारा मतलब है कि अब हमको अपाहिज कर देना चाहता है, वह हमको अपाहिज कर देना चाहता है? हाँ मिस्टर सारा दोनों, मैं आपसे सिर्फ़ यह जानना चाहती हूँ कि आपके ख्याल से यह आदमी कौन हो सकता है। माय गॉड, यह तो ज़रूर नहीं, मुझे इस बारे में कुछ नहीं मालूम। आप कुछ बताते बताते रुक गए मिस्टर सारादोना, क्या बात छुपाना चाहते हो आप? अचानक सारादोना की आँखों में वहसीपन उतर आया। ज़्यादा जानना तुम्हारी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है मिस्टर dhurva. जाओ बच्चे, जाकर कोई और काम करो। सारा दोनों अपनी हिफाजत खुद कर सकता है। तुमने इसकी आँखें देखी नताशा? लगता है सारा दोनों कोई ड्रग लेता है। गैलीलो की आँखें भी ऐसी ही थी और जेरी की आँखें भी मैं देख नहीं पाया। लगा तो मुझे भी dhurva, लेकिन आज तक हर ड्रग टेस्ट में ये सभी बेदाग भरी हुए हैं। पर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। मेरे सभी सवालों का जवाब CHAMPION KILLER के पास है और कल उसे मेरे हर सवाल का जवाब देना पड़ेगा। अगले दिन राजनगर के छोर पर स्थित पार्क स्टेडियम दर्शकों से ठसाठस भरा था। सभी लोग सारा दोनों की तरफ़ एक झलक पाने के लिए बेताब थे। शोर बहरा कर देने वाला था, लेकिन कुछ लोगों को सारा दोनों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। आज हमारी सुरक्षा व्यवस्था में कोई कमी नहीं है dhurva, चप्पे चप्पे पर हमारे जवान तैनात हैं। हर दर्शक को तलाशी लेने के बाद ही अंदर जाने दिया गया है। सुरक्षा को और मज़बूत करने के लिए हम पूरे मैदान और स्टेडियम का वीडियो कैमरा पर नज़र रखे हुए हैं। दर्शकों और मैदान के बीच में 12 फीट ऊँची जाली लगाई गई है।
एक स्पेशल वीडियो कैमरा उस बलून में भी रखा गया है जो पूरे मैदान पर एक साथ नज़र रख सकता है। आज अगर CHAMPION KILLER यहाँ पर आया तो ज़िंदा वापस नहीं जा पाएगा। रेफरी की सीटी बजी और साथ ही रोमांचक मैच शुरू हो गया। सभी दर्शकों की बेताब निगाहें दस नंबर की नीली और सफ़ेद जर्सी पर टिकी हुई हैं, जिसको पहने हैं फुटबॉल जगत के बेताज बादशाह सांतोस सारादोना। गेंद इस समय सारादोना के पास है, लेकिन दो विपक्षी खिलाड़ी एक साथ सारादोना की तरफ़ बढ़ रहे हैं। लेकिन उनकी ये कोशिश हमेशा की तरह बेकार साबित हुई। गेंद को कई विपक्षी खिलाड़ी से बचाते हुए सारादोना किसी तेज तूफ़ान की तरह गोल पोस्ट की ओर बढ़ रहे हैं। अविश्वसनीय गति से खेलते हुए सारादोना टी के अंदर प्रवेश कर चुके हैं और सारे खिलाड़ी पीछे छूट चुके हैं। सारादोना की गति बहुत तेज है। अब सारादोना और गोल के बीच सिर्फ़ गोलकीपर है। सारादोना की एक रॉकेट किक और और यह गोल मैच का पहला और लाजवाब गोल है। दर्शकों की तालियों की गड़गड़ाहट से पूरा स्टेडियम काँप उठा। सारादोना को ऐसे खेलता खेलता है मानो इस पर भूत आ गया हो। इसके पास इतनी एनर्जी आखिर आती कहाँ से? इस सवाल का जवाब तो मैं भी ढूंढ रहा हूँ। खैर, अभी तो मैच देखो। मुझे लगता है कि CHAMPION KILLER इतनी सुरक्षा व्यवस्था देखकर घबरा गया है। आज वह सारा दोनों पर हमला करने की हिम्मत नहीं करेगा और गेंद साइड लाइन से बाहर। तभी अचानक dhurva की आगे एक चिड़िया आ गिरी। यह क्या? इस चिड़िया में तो एक डार्ट घुसी हुई है। डार्ट? थ्रो लेंगे दस नंबर की जर्सी पर सांतोस सारादोना। dhurva ने गेंद उठाते हुए सारादोना को देखा और साथ ही साथ नज़र ऊपर उड़ रहे बलून पर पड़ी। बैलून से बाहर निकली एक नाल सूरज की रोशनी में चमक रही थी। dhurva का पूरा मामला समझने से एक पल भी नहीं लगा और बिना कोई वक्त गवाए हुए आगे लपका। सारादोना को कुछ समझ में नहीं आया कि आखिर हो क्या रहा है। फुटबॉल उसके हाथ से छूटकर हवा में उछल गई और इस उसी पल एक डॉट फुटबॉल पे आ धसी। लगभग तुरंत ही फुटबॉल एक हल्के से धमाके के साथ अन्य खिलाड़ियों के मुँह पर फट गई और फुटबॉल के अंदर से निकलकर वायुमंडल में फैल रही हरी गैस का असर तुरंत सामने आ गया। ओह, यह क्या? इस फुटबॉल के अंदर कोई जहरीली गैस भरी हुई थी। यानी फुटबॉल किसी तरह से बदल गई थी। यह ज़रूर CHAMPION KILLER का ही काम है। पर वह है कहाँ? उस बलून में। वह उसमें बैठकर डार्ट गन से डार्ट चला रहा था। उसकी पहली डार्ट और फुटबॉल के बीच में एक चिड़िया आ गई थी। लेकिन दूसरी डार्ट, ओह, इसने गुब्बारे की रस्सी काट दी है।
गुब्बारा हवा के झोंके से जंगल की तरफ़ जा रहा है। मैं अभी इसको मार गिराता हूँ। राइफल उठी और गोलियाँ भी चली, लेकिन निशाना नहीं लग सका। ओह, नहीं इंस्पेक्टर, बैलून में गोली लगने से उसमें बैठे कैमरामैन की जान भी खतरे में पड़ जाएगी। मेरे पास इससे बेहतर तरीका है। ची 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 ची, dhurva के गले से एक चाचाहट उभरी और ऊपर उठते एक कटफोड़ा ने अपनी उड़ान की दिशा बदल दी। चीची कटफोड़ा की मज़बूत चोंच की एक ही बार में बलून में एक बड़ा छेद कर देने वाली काफ़ी थी। ओह, बेड़ा गर्क हो जाए इस मनुष्य चिड़िया का। अब इस गुब्बारे से तो मैं ज़्यादा दूर नहीं जा सकता। गुब्बारे के छेद से निकलती गैस, तेज गैस गुब्बारे की ओर से तेज़ी से जंगल की ओर ले जाने लगी। अब तो गुब्बारा और तेज़ी से भाग रहा है, लेकिन वह धीरे धीरे नीचे भी आता जा रहा है। मैं इस बार CHAMPION KILLER को बचकर जाने नहीं दूँगा। dhurva तेज़ी से स्टेडियम के बाहर भागा, लेकिन स्टेडियम के बाहर पहुंचकर उसको अपनी मोटरसाइकिल की ज़रूरत नहीं पड़ी। नताशा, आओ dhurva, जल्दी बैठो। इस बार अगर CHAMPION KILLER को तुम नहीं पकड़ पाए तो मेरी नौकरी चली जाएगी। ऐसा क्यों? क्योंकि मुझे आज ही उसका इंटरव्यू लेना है इंडियन टाइम्स में छपवाने के लिए। दूसरी तरफ़ CHAMPION KILLER गुस्से से पागल हो रहा था। इस लड़के ने मेरा रास्ता तीसरी बार काटा है। मेरी महीनों की मेहनत धूल में मिल गई। अब इसका खून पिए बगैर मेरी प्यास नहीं बुझेगी। पर अभी रुकना खतरे से खाली नहीं है। थोड़ी ही देर में पुलिस वाले मेरी तलाश में जंगल के चप्पा चप्पा, आओ, कोई इधर जीप से इधर आ रहा है, यानी मेरी तलाश शुरू हो चुकी है। CHAMPION KILLER का ख्याल सही था। रुको नताशा, वहरा बलून, तुम यहीं रुककर पीछे से मुझ पर मुझे कवर करना। मैं बेचारे कैमरामैन की तलाश करके उसको अभी लाता हूँ। संभल कर जाना dhurva, CHAMPION KILLER बहुत खतरनाक आदमी है। चाहते हुए dhurva की तरफ़ देख रही नताशा का ध्यान अपने पीछे बिल्कुल नहीं था, जबकि खतरा आगे नहीं पीछे था। इस वक्त मुझे यहाँ से भागना है और भागने के लिए मुझे यह जीप चाहिए। ओह, बेहोश होने से पहले नताशा के गले से एक घुटी चीख निकली, जो dhurva का ध्यान खींचने के लिए काफ़ी था। खतरा भागकर मुड़ने के साथ ही dhurva एक्शन में आ चुका था। अगले ही पल क्षण dhurva में उड़ता हुआ उसका शरीर CHAMPION KILLER से जा टकराया और CHAMPION KILLER जीप के बाहर जा गिरा। और फिर dhurva ने CHAMPION KILLER को ना संभलने का मौका नहीं दिया, लेकिन CHAMPION KILLER के सामने पहला सवाल भागने का था, क्योंकि अब पुलिस के आने का संभावना बढ़ रही थी। अपनी पूरी कोशिश करने के बावजूद भी CHAMPION KILLER के लिए dhurva से बचना मुश्किल हो रहा था। अब dhurva को रोकने का एक ही रास्ता था और CHAMPION KILLER ने वही रास्ता अपनाया।
रुक जाओ। अगर जरा भी हिले तो ये लड़की की फिर कभी होश में नहीं आएगी। आगे बढ़ता dhurva ठिठक कर रह गया। हा हा हा, रुक गया। लगता है कि तुझे इस छोकरी की जान बड़ी फ़िक्र है। अच्छा हुआ क्यों मुझे ये बात मालूम हो गई। अब यही छोकरी तेरे लिए, तेरी मौत का सामान लेकर आएगी। अपनी चिंता की लकड़ियों का इंतज़ाम कर लेना SUPER COMMANDO DHRUV। dhurva असहाय सा खड़ा देखता रहा और जीप धूल का एक गुब्बार उठाती हुई उसकी नज़रों से ओझल हो गई। CHAMPION KILLER की मौजूदगी से कुछ और लोग भी बहुत चिंतित थे। तो ये ये है पूरी कहानी डेजलर। तुम्हारा क्या ख्याल है सारादोना? शक की कोई गुंजाइश नहीं है, ये शख्स वही है। अब तो इसका ज़िंदा रहना हमारे लिए खतरनाक है। उसको रास्ते से हटाना ही होगा। तुम्हारा प्लान क्या है? हम सो लोग, हम सब लोग कल जर्मनी वापस चलेंगे। वह हम लोगों की तलाश में वहाँ पर ज़रूर आएगा। और वहाँ पर वह अपनी मौत से मिलेगा, क्योंकि वह पूरा इलाका हमारी मुट्ठी में है। ठीक कहते हो। यहाँ पर हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हम कल ही वापस चलेंगे। कमांडो फोर्स के हेडक्वार्टर में नताशा के अपहरण की खबर से सन्नाटा छा गया। अब हम क्या कर सकते हैं dhurva? कुछ नहीं, हमको CHAMPION KILLER की तरफ़ से किसी संदेश का इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर हमने अपनी तरफ़ से कुछ करने की कोशिश की तो ना जाने वह पागल अपराधी नताशा के साथ क्या, यह क्या? बाहर तो कोई नज़र नहीं आ रहा। यह तो शॉर्ट पुट का गोला है और इस पर कुछ लिखा हुआ है। कल सुबह मेरे फ़ोन का इंतज़ार करो, CHAMPION KILLER. उस रात कोई भी नहीं सो पाया, क्योंकि सभी को सुबह होने का फ़ोन का इंतज़ार था। हेलो, ध्यान से सुन छोकरे, अगर तू अपनी दोस्त को ज़िंदा देखना चाहता है तो तुरंत पुराने शहर की इस बिल्डिंग के नंबर तीन पर पहुँच। अगर तू दस मिनट के अंदर यहाँ पर अकेला नहीं पहुँचा तो तुझे यहाँ पर दो लोग दो ज़िंदा लोगों के बजाय एक लाश मिलेगी। और ध्यान रहे, अकेले का मतलब अकेला। हा हा हा। अब SUPER COMMANDO तुझे बचाने ज़रूर आएगा, लेकिन खुद वहाँ से ज़िंदा बचकर नहीं जा पाएगा। dhurva बगैर कोई वक्त खोए पुराने शहर की तरफ़ रवाना हो चुका। पुराने शहर की तो सभी इमारतें म्यूनिसिपैलिटी ने खाली करवा दी हैं, क्योंकि वे उन पुरानी और जर्जर इमारतों को गिराकर उनकी जगह एक नया शहर बचाने, बसाने जा रहे हैं। और हेडक्वार्टर में, मुझे तो मामला खतरनाक लगता है करीम, वरना dhurva को अकेले बुलाने का क्या मतलब? राइट पार्टनर, हम भी dhurva से पाँच मिनट की दूरी रखकर यहाँ से निकलते हैं। उधर dhurva पुराने शहर पर पहुँच चुका था। यह आ गया पुराना शहर और उस मोड़ पर है इमारत नंबर तीन।
लेकिन मोड़ मुड़ते ही, हे मेरे भगवान, सामने दिख रहे दृश्य की कल्पना भी dhurva से नहीं की गई थी। नताशा सचमुच ज़िंदगी और मौत के बीच चल रही थी और हर बीतता हुआ पल उसको मौत की तरफ़ ले जा रहा था। ओह, नताशा को थामने वाली रस्सी को आग तेज़ी से जलाकर पतला करती जा रही है। तीन नंबर की इमारत के ऊपर जाने के सभी रास्ते तोड़े जा चुके हैं। अब नताशा तक जल्दी से जल्दी पहुँचने का एक ही रास्ता है और वह रास्ता है इमारत नंबर दो से होकर जाता है। dhurva ने अपनी मोटरसाइकिल इमारत नंबर दो की तरफ़ मोड़ दी और कुछ ही पलों में dhurva इमारत की टूटी फूटी सीढ़ियों पर चढ़ रहा था। छत पर पहुँचने में dhurva की देरी नहीं लगी। अब दोनों इमारतें के बीच में बंधे तार ही नताशा तक पहुँचने का एकमात्र ज़रिया थे और dhurva उन पर कूदने से पहले एक पल के लिए भी नहीं झिझका और सामने छत पर खड़े एक हेलीकॉप्टर पर भी उसकी आँखें सामने नताशा पर टिकी हुई थी और वह उस तरफ़ नहीं देख देख रहा था जिधर उसे देखना चाहिए था। नीचे ज़मीन पर लंबा बाँस लिए एक आकृति तेज़ी से dhurva की ओर दौड़ रही थी, लेकिन अगर वह अपने दुश्मन को देख पाता तो कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। वह अपने पास अपने आप को किसी भी हालत में बचा नहीं सकता था। मौत अपनी उछाल भर चुकी थी। हा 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 हा, मैं जानता था कि छोकरे तू उस छोकरी को बचाने के लिए इसी तार के इस्तेमाल करेगा, लेकिन तू नहीं यह नहीं जानता कि तू वहाँ तक नहीं पहुँच पाएगा। धड़ाक! dhurva के शरीर के दो पैर आकर टकराए और dhurva अपना असंतुलन खोकर तेज़ी से नीचे गिरने लगा। नताशा को थामने वाली रस्सी भी अब किसी भी पल टूट सकती थी। गिरते गिरते dhurva ने CHAMPION KILLER को सुरक्षित इमारत नंबर तीन की छत पर पहुँचते देखा और फिर उसकी आँखें नीचे की तरफ़ देखने लगी। कड़ी ज़मीन तेज़ी से उसके नज़दीक आती जा रही थी, जिससे टकराने का नतीजा सिर्फ़ एक ही था, एक दर्दनाक मौत। फिर क्या हुआ? dhurva अपनी निश्चित लगती मौत को टाल पाया या नहीं? नताशा का क्या हुआ? CHAMPION KILLER का इन दुस्साहसी हमलों के पीछे क्या मकसद था? सारादोना, गैलीलो और ट्रेजलर CHAMPION KILLER को रास्ते से क्यों हटाना चाहते थे? ये सब जानने के लिए पढ़ेंगे हम इसकी अगली कॉमिक्स में, आखिरी दाम में। तो गाइज, अगर ये कॉमिक्स आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का घंटा प्रेस कर दें, जिससे आपको आगे आने वाली कॉमिक्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस, मिलते हैं इसकी अगले पार्ट में, आखिरी दाम में। Thank you.